प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet नंबर 35। सब्जेक्ट आपका हिंदी व्याकरण है और कक्षा आठवीं है और ये worksheet है 11 फरवरी की। प्यारे बच्चों, भाषा को रोचक, आकर्षक और प्रभावशाली बनाने के लिए हम मुहावरों का प्रयोग करते हैं। इनके प्रयोग से हम अपनी बातों को कम शब्दों में प्रस्तुत कर सकते हैं, कम शब्दों में कह सकते हैं। मुहावरे का अर्थ है वह वाक्यांश जिसका कोई विशेष अर्थ होता है और जो वाक्य में क्रिया के स्थान पर प्रयोग में आता है, मुहावरा कहलाता है। जैसे उल्लू बनाना, मूर्ख बनाना। उदाहरण के लिए कुछ मुहावरे अर्थ के साथ दिए गए हैं जिन्हें हम अक्सर अपनी बातों में प्रयोग करते हैं। चूड़ियाँ पहनना, कायर बनना, स्त्री किसी असमर्थता प्रकट करना, आंख लगना, नींद न आना, सो जाना, गांठ बांधना, अच्छी तरह याद रखना, आनाकानी करना, न करने के लिए बहाना करना, टाल मटोल करना, दांत दिखाना, व्यर्थ में हंसना, पीठ दिखाना, भाग खड़ा होना, भाग जाना, पीछे हटना, नाक रखना, मान रखना, ठीक है, घी के दिए जलाना, बहुत सारी खुशियां मनाना। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम मुहावरों का अभ्यास कुछ प्रश्नों से करते हैं। अंगूठा दिखाना, फूला न समाना, आंखें खुलना। तो चलिए इनको हमें क्या करना है, सेंटेंसेस यानी कि वाक्य बनाने हैं। अंगूठा दिखाना, मना कर देना। मैंने अपने दोस्त से मदद मांगी तो उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया। फूला न समाना, अत्यधिक प्रसन्न होना। जब मैं अपनी कक्षा में प्रथम आया तो फूला न समाया। आंखें खुलना, सावधान या सतेज सचेत हो जाना। इतनी बार असफल होने के बाद तो तुम्हारी आंखें खुल जानी चाहिए, ठीक है। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, काफी आसान है। भानु को जब देखो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनता रहता है, ठीक है, ये आ जाएगा पहले का, ठीक है। पिता ने बच्चों को समझाया कि एक और एक ग्यारह होते हैं। पुलिस को देखते ही चोर का चेहरा पीला पड़ गया, ठीक है। तो ये पीला यहाँ पे ऑलरेडी लिख दिया, बट ये आना नहीं था, पीला पड़ जाएगा। मोहिनी का लेखन कार्य मोती जैसे अक्षरों में था, ठीक है, मोती जैसे अक्षरों में था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों के स्थान पर मुहावरा लिखकर वाक्य को फिर से लिखिए। क्या करना है कि चोर को पुलिस को देखते ही भाग गया। भागना क्या होता है, नौ दो ग्यारह होना। वह घर के काम में बहुत सहायता करता है। सहायता करना मतलब हाथ बटाना। बहुत आसान काम होना मतलब बाएं हाथ का खेल। मोहित हो जाना मतलब लट्टू हो जाना। तो ये मुहावरे लिख के इनको प्रयोग भी करना है। चोर पुलिस को देखते ही भाग गया, नौ दो ग्यारह हो गया। चोर पुलिस को देखते ही नौ दो ग्यारह हो गया। वह घर के काम में बहुत सहायता करता है। वह घर के काम में हाथ बटाता है। यह मेरे लिए बहुत आसान काम है। बाएं हाथ का खेल होना, यह मेरे लिए बाएं हाथ का खेल है। मधुर गीत सुनकर सभी लोग मोहित हो गए। मोहित हो जाना, लट्टू हो जाना। मधुर गीत सुनकर सभी लोग लट्टू हो गए, ठीक है। अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन भी काफी आसान है। निम्नलिखित मुहावरों के चार चार अर्थ दिए गए हैं। सही अर्थ वाला विकल्प छांटकर उसे उत्तर में लिखिए।
तो उल्टी गंगा बहना, विपरीत काम करना इसका आंसर होगा। टेढ़ी खीर का मतलब होता है कठिन कार्य होना, ठीक।
स्टूडेंट्स, Unacademy Ascend फिर से आ गया है। ये होने वाला है आपका तेरह फरवरी को। ये एक चैंपियनशिप है जिसमें six, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth class के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यानी कि सिक्स क्लास से लेके ट्वेल्थ तक के सभी बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर पार्टिसिपेट करना चाहें तो। इसमें Enrol करना बिल्कुल फ्री है। ये एक तरह से चैंपियनशिप है। अगर आप इसमें जीत जाते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिलता है पाँच लाख रुपए तक का, ठीक है। Win scholarship worth five lakh rupees. तो आपको अगर वैसे भी कोई स्पेशल क्लास अगर Unacademy पे देखनी होती है या फ्री टेस्ट सीरीज देनी होती है तो आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं PURNIMA10। तो अब इसमें देखेंगे Unacademy Ascend के लिए आपको करना क्या है। पहली बात तो आप लिंक जो है इसको Enrol करने का मैंने डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में। जो भी आपकी क्लास है, सिक्स है, सेवन्थ है, एट्थ है, नाइन्थ है, टेंथ है, उस क्लास का लिंक आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है Enrol पे। जैसे ही आप Enrol बटन को क्लिक करेंगे, अगर आप नए यूज़र हैं तो ये क्या करेगा, आप डाउनलोड कर लीजिए Unacademy ऐप या फिर Unacademy की वेबसाइट पे जाके फ्री रजिस्टर कर लीजिए। जब आप साइट पे जाएंगे या फिर अपनी जो ऐप है उसमें जाएंगे तो आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है। वो गोल सेलेक्ट करने का मतलब है कि आप कौन सी क्लास में हैं वो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, कौन सी क्लास का Ascend आप देना चाहते हैं। उसके बाद फिर गो टू, जब आप आगे जाएंगे तो go to free classes tab में जाना और टेस्ट सीरीज़ में जाना, ठीक है। फिर Unacademy Ascend पे क्लिक करना। Unacademy Ascend पे क्लिक करके All India Championship के लिए नाउ आप ये टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको win scholarship worth five lakh rupees, इससे आपको ये बता ही दिया है कि मैंने आपको इसमें स्कॉलरशिप मिलेगा पाँच लाख रुपए तक का। कोड आप यूज़ कर सकते हैं PURNIMA10, बाकी क्ला-, बाकी भी स्पेशल क्लासेस देखने के लिए और जो, अ, फ्री टेस्ट सीरीज़ होती है उसके लिए भी, ठीक है। और ये जो टेस्ट है ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप, अ, मोबाइल की ऐप से ही, अ, दे सकते हैं, आपके पास लैपटॉप है तो वेबसाइट से भी दे सकते हैं, डेस्कटॉप है उससे भी दे सकते हैं, मोबाइल से भी दे सकते हैं, दोनों से दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थ्री स्टेप्स हैं क्या करने के, चैंपियन बनने की। फर्स्ट प्रिपरेशन, आपको प्रिपेयर करना, join the prep for the Ascend batches. Ascend batches भी होते हैं इनके जिसमें Ascend के लिए प्रिपरेशन कराई जाती है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। Second, participate in the All India Championship on Feb thirteenth, तेरह फरवरी को आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं अपनी क्लास के अकॉर्डिंग। देखो बच्चा, फ्री टेस्ट देने में कुछ नहीं जाता है, आप फ्री टेस्ट ज़रूर दे के देखा करो, जो भी टेस्ट होते हैं कम से कम हमें ये पता लगता है कि हमें आया कितना, हमने समझा कितना, हमें कितना आता है। एक कंपटीशन की भावना जब रहती है तो अच्छा रहता है, हम अपने आप को पता कर पाते हैं कि हमने कितना अभी तक सीखा है। एनालिसिस, उसके बाद join our top educator for test analysis. Test analysis मतलब कि जब टेस्ट हो जाएगा उसके बाद उसको एनालाइज किया जाएगा और उसको सोल्यूशन दिया जाएगा, ठीक है। तो ये कब होने वाला है ध्यान रखेंगे, ये होने वाला है तेरह फरवरी को, ठीक है, ग्यारह बजे से लेके बारह बजे तक ये होने वाला है, ओके।
इन फ्री टेस्ट को आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर कोई फर्दर डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो आप वीडियोस को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड स्टूडेंट्स, अगर आप Unacademy पे कोई फ्री क्लास या स्पेशल क्लास देखना चाहते हैं तो भी आप PURNIMA10 कोड यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पर अगर कोई कोर्स खरीदते हैं, कोई टेस्ट सीरीज़ खरीदते हैं तो आपको फ़ीस में डिस्काउंट मिलता है PURNIMA10 से। लेकिन जिस, ये मैं बात कर रही हूँ Ascend की, ये बिल्कुल फ्री है, ये आप दे सकते हैं। एनरोल का मैंने बता दिया, एनरोल करने के लिए ये स्टेप रहेंगे कौन कौन से। Enrol, क्लिक द बटन, अगर ऐप है तो फिर तो डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा सा अपना गोल सेलेक्ट करना है क्लास और जाना है फ्री क्लास और टेस्ट सीरीज टैब में, वहाँ से अपना Ascend को सेलेक्ट कर लेना है। Okay, thank you, have a nice day, may God bless you.